कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूँ आपके साथ समर। बॉलीवुड एक्टर ranbir kapoor की फिल्म animal एक दिसंबर दो हज़ार तेईस को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई की है। फिल्म ने भारत में पाँच सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन किया है। इस फिल्म ने भले ही काफी अच्छी कमाई की है, लेकिन इसको लेकर काफी विवाद भी हुआ है। अब मशहूर गीतकार जावेद अख्तर ने संदीप वांडा रेड्डी के डायरेक्शन में बनी फिल्म animal की सक्सेस पर सवाल उठा दिया है। यहां तक कि जावेद अख्तर ने animal की सक्सेस को खतरनाक बताया है। आइए जानते हैं कि जावेद अख्तर ने ऐसा क्यों कहा है। जावेद अख्तर ने औरंगाबाद में Ajanta Ellora international film festival में आजकल फिल्मों की सफलता पर अपनी राय जाहिर की है। जावेद अख्तर ने फिल्म animal का नाम लिए कहा है, अगर कोई फिल्म जिसमें एक आदमी औरत से कहे तू मेरे जूते चाट, अगर एक आदमी कहे इस औरत को थप्पड़ मार देने में क्या खराबी, वो पिक्चर सुपरहिट हो तो बड़ी खतरनाक साबित है। बता दें कि फिल्म animal में ranbir kapoor ने अपने प्यार को साबित करने के लिए तृप्ति डिमरी से अपने जूते चाटने के लिए कहा था। वहीं फिल्म कबीर सिंह में शाहिद कपूर ने कियारा आडवाणी को थप्पड़ मारा था। इन दोनों फिल्मों को संदीप वंडा रेड्डी ने डायरेक्ट किया और दोनों ही फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही थी। जावेद अख्तर ने न सिर्फ फिल्म की कहानी को लेकर बल्कि गानों पर रिएक्शन दिया है। जावेद अख्तर ने कहा, आजकल कैसे गाने होने लगे हैं। जावेद अख्तर ने फिल्म खलनायक के चर्चित गाने चोली के पीछे क्या है को लेकर बात की। जावेद अख्तर ने कहा, लोग आश्चर्यचकित हैं कि आज के गाने इतने समस्याग्रस्त क्यों हैं। चोली के पीछे क्या है का उदाहरण ले लीजिए। मुद्दा गीत के निर्माण शामिल सात पुरुषों और दो महिलाओं का नहीं है, वो शायद ही कोई समस्या है। समस्या ये है कि दर्शकों ने इस गाने को जबरदस्त हिट बना दिया, करोड़ों लोगों ने गाने को पसंद किया, ये डरावना है। जावेद अख्तर ने आगे कहा कि इस तरह की फिल्मों और गानों को ऑडियंस सफल बनाती है। जावेद अख्तर ने कहा, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सिनेमा बनाने वालों से ज्यादा सिनेमा देखने वालों की है। ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आप तय कीजिए कि फिल्में कैसी बनेंगी और कैसी फिल्में नहीं बनेंगी। लगातार अपडेट रहने के लिए बने रहिए Arrive twenty four TV के साथ। शुक्रिया।